हाँ जी, शुरू करते हैं आज नई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जिसका नाम है Python. प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आपको पता है क्या होता है, मैं पहले बता चुका हूँ। हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो कि हम शुरू करेंगे <clears throat> Python. ओके, Python भी एक नॉर्मल लैंग्वेज है, जिस तरीके से C, Java, C plus plus languages होती है, हम लोग उसमें कोडिंग करते हैं और हमें कुछ आउटपुट मिलता है। Python बेसिकली कहाँ यूज़ होती है? <clears throat> वेब डेवलपमेंट में बहुत ज़्यादा यूज़ हो रही है Python. तो सुना होगा L M P, LAMP stack होता है, Linux, Apache, MySQL, Python, Perl, P H P, ये तीन में से कोई भी एक लैंग्वेज यूज़ होती है। तो ये लैम्प स्टैक का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। वर्ल्ड वाइड वेब डेवलपमेंट के अंदर ये स्टैक बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। इसकी विशेष वजह यह है कि ये चारों सॉफ्टवेयर्स फ्री होते हैं। लिनक्स फ्री है जो कि ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, अपाचे एक वेब सर्वर है, ये भी फ्री है, ओपन सोर्स है, माई एस क्यू एल ये डेटाबेस का काम करता है, ये भी फ्री है, और लैंग्वेज Python या पी एच पी ये भी फ्री है। तो बहुत पावरफुल होने की वजह से वर्ल्ड की 90% वेबसाइट्स इसी स्टैक पर बनी है और इसी पर वर्क होता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो वेब डेवलपमेंट में काम आता है। और एक सबसे बड़ी चीज़ जिसमें काम आ रहा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग, ये दोनों एक साथ कहे जा सकते हैं। मशीन को कुछ सिखा के <clears throat> उसमें एक इंटेलिजेंस डालना, इंटेलिजेंट मशीन बनाना, वो आर्टिफिशियल टाइप, जैसे कि आजकल स्पीच रिकॉग्नाइजेशन, स्पीच का सर्च आपने देखा होगा, टेक्स्ट टू स्पीच तुरंत कन्वर्ट हो जाता है। गूगल पे आप कुछ बोलते हो, सीरी, एलेक्सा, कुछ भी आपने बोला और वो तुरंत आपके स्पीच के अकॉर्डिंग सर्च करके आपको डाटा लेके आ जाता है। वॉइस रिकॉग्नाइज कर देता है कौन बोल रहा है, आपके बिहेवियर को लर्न करती है मशीन। आप देखना कभी गूगल के ऊपर आप कुछ, आपको गूगल वाला ऐड दिखाता है या सर्च के रिजल्ट्स दिखाता है according to your behaviour, according to your choice. उसको पता है आपको क्या पसंद है, आपको क्या नहीं पसंद है, वो आपके बिहेवियर को कंटिन्यूअसली रीड करता रहता है, उसी के अकॉर्डिंग आपको कंटेंट्स दिखाता है। तो ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आजकल काफ़ी जगह यूज़ होने लग गई। स्मार्ट कार्स आने लग गई है, कारों के अंदर जैसे टेस्ला कंपनी जो कारें बनाती है उसके अंदर बहुत स्मार्टनेस है कि कैसे कार चलेगी। अब आप कार को कई बार ऐसा होता है कि कार चलाते हुए किसी को झपकी आ जाने पर कार थोड़ा इधर उधर हो जाती है अचानक से, लेकिन अब इंटेलिजेंट कार आ गई कि रोड के ऊपर एक वाइटर, जो वाइट मार्क आजकल सभी हाईवे के ऊपर लगभग लगभग होता है, तो वो आप उस पर सेट कर दो, वो कार ऑटोमेटिक उसका सेंसर उस वाइट मार्क को रीड करता रहेगा। थोड़ा सा भी अगर आप इधर उधर हुए तो कार शेक करने लगेगी, तो आपको पता चलेगा कि हाँ एकदम से आदमी जाग जाएगा या एकदम अलर्ट हो जाएगा। तो बेसिकली ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग बहुत जगह यूज़ हो रही है, इसका स्कोप भी बहुत है। अभी आईटी के अंदर जितनी जॉब्स वगैरह रिक्वायरमेंट है इसी के अंदर ज़्यादा चल रहा है और ये Python में की जाती है। तो ये बहुत एडवांस लेवल की होती है, तो हम स्कूल लेवल पे इतना नहीं पढ़ेंगे, हम तो बहुत बेसिक पढ़ेंगे। मोबाइल एप्लीकेशन डेवलपमेंट के अंदर भी इसका यूज़ होता है और कोई गेम डेवलपमेंट के अंदर भी इसका यूज़ होता है। ठीक है, Python क्या होती है ये तो पता चल गया। अब Python काम कैसे करती है थोड़ा सा बेसिक देखते हैं हम। पहले बेसिक जो हमारी लैंग्वेजेस हैं कुछ, जैसे सी, सी प्लस प्लस, जावा वगैरह, इनके बारे में देख लेते हैं। ये इनको ये कंपाइल्ड लैंग्वेजेस होती है। कौन कौन सी? C, C plus plus, Java, C sharp, dot net, ये कंपाइल्ड लैंग्वेज है। कंपाइल्ड लैंग्वेज का मतलब हम पढ़ चुके हैं कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, ये कंपाइलर होता है। एक कंपाइलर एक सॉफ्टवेयर होता है जो कि हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। और ये सी, सी प्लस प्लस, जावा तीनों हाई लेवल लैंग्वेजेस हैं, इनको लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करेगा। कौन कन्वर्ट करेगा? कंपाइलर। इसलिए इनको कंपाइल्ड लैंग्वेज कहते हैं। और कंपाइलर का क्या मतलब होता है? वो पूरे प्रोग्राम को एक साथ कन्वर्ट कर देता है, उसके बाद उसको एग्जीक्यूशन शुरू करता है। तो जो हम जो प्रोग्राम लिखते हैं इन लैंग्वेजेस के अंदर, वो हम उसको कहा जाता है सोर्स कोड। ये चाहे हम Python में भी लिखेंगे तो उसको हम लोग सोर्स कोड ही बोलेंगे। जो हमें दिखता है, जो हमने प्रोग्राम लिखा है हमारे सामने, उसको क्या बोलते हैं? Source code. अब कंपाइलर क्या करता है, इस सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में कन्वर्ट कर देता है। ऑब्जेक्ट कोड में कन्वर्ट कर देता है, वो ऑब्जेक्ट कोड बोलते हैं। जो आफ्टर कन्वर्जन, यानी कि machine level language, low level में जो प्रोग्राम है उसको क्या बोलेंगे? ऑब्जेक्ट कोड बोलेंगे। ऑब्जेक्ट कोड दिखने में कैसा है, आप उसको अगर फाइल को कभी ओपन भी करोगे तो आपको अजीब अजीब से कैरेक्टर, जिगजैग कुछ भी दिखेगा जो आपको समझ में नहीं आएगा। कभी किसी एग्जीक्यूटेबल फाइल को ओपन करके देखना नोटपैड में, आपको पता चलेगा ऑब्जेक्ट कोड क्या होता है, आपको कुछ पता नहीं चलेगा। तो इस ऑब्जेक्ट कोड को <clears throat> जैसा कि मैंने कहा है, क्या लिखा हो, ऑब्जेक्ट कोड क्या होता है? Is a low level representation of your source code, यही है। अब जो एक प्रोग्रामर होता है वो सोर्स कोड लिखता है, इस सोर्स कोड को कंपाइलर को दिया जाता है, कंपाइलर उसे क्या करता है, ऑब्जेक्ट कोड में कन्वर्ट कर देता है। अब ऑब्जेक्ट कोड को देख के आपको नहीं पता चलेगा ये किस लैंग्वेज में बनाया हुआ है। हम सोर्स कोड से ऑब्जेक्ट कोड में तो कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन ऑब्जेक्ट कोड से सोर्स कोड में कन्वर्ट नहीं कर सकते। अब ये ऑब्जेक्ट कोड जो है ये बन जाता है सॉफ्टवेयर पैकेज, इसको मार्केट में बेचा जाता है, ऑब्जेक्ट कोड को मार्केट में बेचा जाता है, और ये ऑब्जेक्ट कोड किसी भी कंप्यूटर पे चल जाता है, रन हो जाता है, एग्जीक्यूट हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
तो इसका फ़ायदा क्या है ऑब्जेक्ट कोड का? ऑब्जेक्ट कोड और कंपाइलर में क्या क्या हो गया? कंपाइलर क्या करेगा कि ट्रांसलेशन आपका हाई लेवल लैंग्वेज से लो लेवल लैंग्वेज में एक ही बार में कन्वर्ट कर देगा और ऑब्जेक्ट कोड बना देगा। उस ऑब्जेक्ट कोड को आप यूज़र को दे दोगे तो उसका एग्जीक्यूशन बहुत फास्ट होगा, क्योंकि वो कन्वर्जन तो ऑलरेडी हो चुका है, उसको सिर्फ एग्जीक्यूट करना है, तो थोड़ा सा कन्वर्जन फास्ट होता है। ठीक है, यही चीज़ लिखी है कि डेवलपर का सोर्स कोड उसके पास में रहता है और डेवलपर ऑब्जेक्ट कोड को यूज़र्स को डिस्ट्रीब्यूट करता है। अब हम अगर Python पे आ जाएं, हमने पहले जो बात की थी वो C, C plus plus, Java, dot net, C sharp, इन लैंग्वेजेस के बारे में बात की थी। पास्कल, कोबोल, बहुत सारी लैंग्वेजेस है कंपाइलर वाली। अब Python एक इंटरप्रेटेड लैंग्वेज है। इंटरप्रेटेड लैंग्वेज का मतलब बताया था, हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट कौन करता है? एक तो हम देख चुके हैं कंपाइलर, दूसरा होता है इंटरप्रेटर। इंटरप्रेटर भी हाई लेवल लैंग्वेज से लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। लेकिन इंटरप्रेटर क्या करता है? लाइन बाय लाइन करता है। भाई आपका जो प्रोग्राम लिखा हुआ है इसमें इतनी लाइन है, स्टेटमेंट्स है। पहला स्टेटमेंट उठाएगा, इसको कन्वर्ट करेगा लो लेवल में और साथ के साथ एग्जीक्यूट भी कर देगा। फिर सेकंड लाइन उठाएगा, उसको कन्वर्ट करेगा लो लेवल में और साथ के साथ एग्जीक्यूट भी कर देगा। तो अब ये हो रहा है कि अगर यहाँ एरर आ गई तो वो तीसरे लाइन पे जाएगा ही नहीं, बढ़ेगा ही नहीं। ये थोड़ा सा डिफरेंस होता है। तो अब हमारा Python के अंदर क्या होता है, Python का जो सोर्स कोड है हमारा वो पहले बाइट कोड में कन्वर्ट किया जाता है इंटरप्रेटर के द्वारा। बाइट कोड ऑब्जेक्ट कोड नहीं है, उसका इंटरमीडिएट है। ठीक है, यानी कि इसका अभी एग्जीक्यूशन इसका बाकी है जो कि लाइन बाय लाइन एग्जीक्यूशन होगा। अब वो लाइन बाय लाइन एग्जीक्यूशन कौन करता है? Python virtual machine. ये एक रन टाइम इंजन है Python का। Python का प्रोग्राम ये क्या करता है, Python वर्चुअल मशीन क्या करती है, बाइट कोड में से इंस्ट्रक्शन फैच करती है, one by one instruction fetch करती है और उनको एग्जीक्यूट करती है। ठीक है, अभी थोड़ा समझ में आ जाएगा, डायग्राम देखेंगे हम लोग एक। ये देखिए, ये हमारा सोर्स कोड है जो हमने लिखा है प्रोग्राम। ठीक है, अभी ये इंटरप्रेटर है पूरा, ये पूरा इंटरप्रेटर है। अंदर एक इनबिल्ड कंपाइलर होता है, वो उसको पहले बाइट कोड में कन्वर्ट करता है। बाइट कोड जाता है वर्चुअल मशीन के पास। वर्चुअल मशीन का क्या काम था, इस बाइट कोड के स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट करना। एग्जीक्यूट करता है और साथ में और एग्जीक्यूट करके आउटपुट दे देता है, आपको रनिंग कोड दे देता है। लेकिन ये क्या करता है, वर्चुअल मशीन एक काम और करती है साथ में, जो आपका बाइट कोड होता है उसके अंदर मिक्स करती है लाइब्रेरी फंक्शंस, मिक्स करती है लाइब्रेरी फंक्शंस। कुछ इनबिल्ड फंक्शन होते हैं जैसे कि प्रिंट, अब वो प्रिंट फंक्शन आपने तो बनाया है नहीं, वो तो Python का पहले का बना हुआ है। तो ये प्रिंट फंक्शन क्या करेगा, कैसे काम करेगा, ये चीज़ें कहाँ मिलेगी उसको, लाइब्रेरी मॉड्यूल के अंदर। तो इनको वो इनकॉर्पोरेट कर देता है और इसको रन कर देता है। तो हमें इतना डीप जाने की आवश्यकता नहीं है, हमारा ये बहुत बेसिक टॉपिक था एक। इसके बाद हम आगे फिर से पढ़ेंगे Python क्या होता है। आज हम लोगों ने देखा है हम Python को क्यों यूज़ करते हैं, और अगले Chapter में आपको पढ़ाऊंगा कि Python स्टार्ट करेंगे, बेसिक उसके वेरिएबल्स क्या होते हैं, कीवर्ड्स क्या होते हैं। तब तक के लिए बाय।